नमस्कार, मैं त्रिभुवन चौहान हूँ और लोकार्पण आज बैठा हुआ है भुवन कापड़ी जी के साथ। कुछ खास वजह है जो आज उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, उन्हीं से जान लेते हैं पूरा मामला क्या है। नमस्कार सर, पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार नमस्कार, आप धन्यवाद बहुत बहुत।
आज का मुख्य मुद्दा क्या था सर प्रेस कॉन्फ्रेंस का?
देखिए, भाजपा की सरकार जो युवा नेतृत्व मजबूत भारत की बात करती है, uksssc घोटाले में पूरा विपक्ष, पूरे प्रदेश के बेरोजगार युवा और प्रदेश का आवाम सरकार से ये मांग कर रहा था कि इस घोटाले की सीबीआई जांच हो, लेकिन सरकार लगातार सस्ती लोकप्रियता के लिए, अपनी पीठ थपथपाने के लिए, अखबारी सुर्खियों के लिए, मीडिया में बने रहने के लिए बार-बार ये कह रही थी एसटीएफ बहुत मजबूत जांच कर रही है, एसटीएफ बहुत अच्छी जांच कर रही है, हमने 40-42 लोग जेल भेज दिए हैं। आज तीन महीने में 20 से ज़्यादा लोगों की जमानत हो गई है और जमानत में ये कहा गया है कि साक्ष्यों के अभाव में। तो सरकार की कठपुतली बनी एसटीएफ का चेहरा सिर्फ तीन महीने में सामने आ गया।
बड़ा आरोप भी लगा रहे हैं आप एसटीएफ पर।
देखिए, आरोप मैं नहीं लगा रहा हूं, जो लगातार जमानतें हो रही हैं वो दिख रहा है कि कितनी मजबूत पैरवी जो है भ्रष्टाचारियों को पकड़ने में कितना मजबूत केस बनाया गया वो दिखाई दे रहा है। और सरकार की मंशा तो पिछली भर्ती घोटाले से स्पष्ट थी। जब ब्लूटूथ से फॉरेस्ट गार्ड भर्ती में रुड़की में सत्रह लोगों पे मुकदमा हुआ था और सबने माना था भाई कि भर्ती घोटाला हुआ है, नकल कराई जा रही थी, मुकदमा हुआ, जेल गए और सारे आरोपी अपने उस मुकदमे को हाईकोर्ट से कंपाउंड कराकर खत्म कर गए और सरकार शांत बैठी रही। सरकार ने कोशिश ही नहीं की कि वो कैसे कंपाउंडिंग कर रहे हैं, उनके खिलाफ सरकार को खड़ा होना चाहिए था क्योंकि वो अपराधी हैं, युवाओं के अपराधी हैं, उत्तराखंड के अपराधी हैं। नहीं, वैसे ही इस बार भी होता हुआ दिख रहा है साफ साफ कि लगातार जमानतें हो रही हैं, कुछ टाइम बाद केस कंपाउंड हो जाएगा, खत्म हो जाएगा।
आ, आ, आप भी गए थे सीबीआई के लिए, हाई कोर्ट गए थे आप, लेकिन वो खारिज हो गई थी एप्लीकेशन।
देखिए, उसमें भी सरकार का चेहरा सरकारी वकीलों के रूप में हाईकोर्ट में देखने को मिलता है। हाईकोर्ट के वकील आपके खिलाफ किस तरीके से लड़ रहे हैं, किस मामले में कैसे लड़ रहे हैं, वो सरकार की मंशा को प्रदर्शित करते हैं।
अच्छा कापड़ी जी, एक चीज़ पूछता हूं मैं आपको, आप आज एसटीएफ पर भरोसा नहीं कर पा रहे हैं, सीबीआई पर किस तरह से भरोसा करेंगे अगर सीबीआई को ये जांच सौंप भी दी जाती है तो?
देखिए, सीबीआई पर मैं इसलिए भरोसा कर पाऊंगा, मेरा व्यक्तिगत ये मानना है, और मुझे लगता है कि हमारे प्रदेश में एक एसएसपी थे सदानंद दाते, जो ईमानदार थे, उनको सीबीआई में लिया गया। तो मुझे लगता है कि ऐसे ईमानदार अधिकारियों को लिया जाता है तो जरूर न्याय मिल पाएगा। कहीं तो ईमानदारों पे हम भरोसा करें।
अच्छा, तो अब
अगर ऐसे लोगों को लिया जा रहा है तो मुझे लगता है कि सीबीआई अगर करती जांच तो पूरा मामला खुल पाता और जो हमारे अपराधी हैं वो जेल जाते हैं, जिन छात्रों ने मेहनत से निकाल रखा उनको उनका स्थान मिल पाता।
और सर जिन छात्रों के नाम तक सार्वजनिक नहीं हो रहे हैं, जिन्होंने पंद्रह बीस लाख पच्चीस लाख चालीस लाख दिए हैं, उनके नाम तो कहीं भी नहीं है, वो तो साफ है।
देखिए, ये तो सरकार और जांच एजेंसी का काम है कि वो कौन लोग हैं, उनके नाम सार्वजनिक करें, उनके खिलाफ कार्रवाई करें। अब सरकार तो बचाने में अपराधियों को लगी हुई तो वो कैसे करेगी?
काफी बड़े आरोप लगा रहे हैं आप सर। और सर विधानसभा की जो भर्ती था उसमें भी पहले हुआ कि इनको कैंसिल कर दो, फिर वापस से रख दिया गया।
देखिए, वो अखबारी सुर्खियां हैं, वो अखबारी और मीडिया की वाहवाही दो दिन के लेने के लिए निर्णय हैं, वो सामने आ गया। आप बताइए कि जो दोषी हैं वो घर बैठे हुए हैं, जो जिनको नौकरी मिली और जिनको आवेदन करके जैसे नौकरी दी गई वैसे ले ली, नौकरी लेने वाले दोषी थोड़ी थे। जो गलत तरीके से नौकरी की जो जिन्होंने लगाई वो दोषी थे, वो आराम से बैठे हुए। तो सरकार जो है मासूमों के साथ तो अत्याचार कर रही है, लेकिन जो दोषी है उनको ढील छोड़े हुए उनके उनको संरक्षण देने का काम।
सर एक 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 मजबूत अगर विपक्ष की तरफ से देखें आप, चाहे अंकिता भंडारी का केस हो, एक और भंडारी है बच्चा उसका केदार भंडारी का केस हो, कल एक कमलेश हमारे बीच से चला गया अग्निवीर का, ये तमाम लग रहा है आपको कहाँ देख पा रही है कांग्रेस, अपने आप को कहाँ स्टैंड कर पा रही है, आम जनता के साथ किस तरह जुड़ेगी कांग्रेस?
देखिए, कांग्रेस हर जगह पर जहां जनता के साथ अन्याय हो रहा है वहां खड़ी है। आप यूके ट्रिपल एस सी का मामला कहिए, विधानसभा भर्ती घोटाले की बात कहिए, अंकिता प्रकरण की बात कहिए या अग्निवीर की बात कहिए, हर जगह सरकार के खिलाफ खड़े होकर सरकार को चेताने का काम किया है, सरकार को बताने का काम किया है, जनता के साथ खड़े होने का काम किया है। लेकिन जो अंधी बहरी सरकार है वो अगर अपनी आंखें मूंद के कानों में रुई ठूस ले रही है तो उस सरकार से अब क्या किया जा सकता है? जैसे आपने रामायण में सुना होगा, कुंभकर्ण छह महीने तक सोता था, आप कितने ढोल बजाओ नहीं उठता था, तो ये कुंभकर्ण ही सरकार है, ये सोई हुई है। चाहे जनता हल्ला मचाए, चाहे विपक्ष हल्ला मचाए, चाहे जो है अन्याय हो रहा है उसको बोले, वो कहीं मानने को तैयार नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार हिटलर शाह सरकार है। ये
तो अब अब इसमें आपका क्या पक्ष रहेगा, क्या कुछ करेंगे आप या फिर इंडिविजुअल आपकी पार्टी क्या कुछ करने वाली है? क्योंकि जब आप तमाम तरह के प्रेशर इनको बता रहे हैं कि किस तरह से वो कर रहे हैं, तो आप लोगों का क्या स्टैंड होगा अभी?
देखिए, हम जो है कि कानून व्यवस्था, न्याय व्यवस्था जो है, रोजगार में भ्रष्टाचार, इन सब मामलों में सदन से लेकर सड़क पर, सड़क तक लड़ने का काम करेंगे। विधानसभा सत्र का चलेगा तो ये सब महत्वपूर्ण मुद्दों को हम विधानसभा में उठाने का काम करेंगे और पार्टी के साथ सड़कों पर जो है इसके खिलाफ चलने का काम करेंगे। अभी सात तारीख से बद्रीनाथ से यात्रा भी शुरू कर रहे हैं।
तो कांग्रेस हर तरीके से जनहित के मुद्दों को उठाने के लिए तैयार है। कांग्रेस सरकार को विपक्ष के रूप में वो सब बता रही है जो गलत हो रहा है। अब सरकार उसमें विपक्ष के सुझाव लेकर सुधार नहीं करना चाहती है तो आप इसका मतलब सरकार की मंशा समझ सकते हैं। स्पष्ट है कि वो हिटलर साथ और तानाशाही तरीके से चलने का काम कर रही है।
तो यानी कि आप जो भी करेंगे सर इस पूरे दौर में, जब उनको फ़र्क नहीं पड़ेगा तो उससे व्यवस्थाएँ सुधरती हुई नज़र आती हैं कहीं?
देखिए, हम तो लगातार करेंगे, करते रहेंगे, जब तक वो सुधार नहीं करेंगे तब तक करेंगे।
चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। एक छोटा सा समय हमारे पास भी था भुवन कापड़ी जी से मुलाकात का। जुड़े रहिएगा लोकार्पण पर। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार।